मकर संकरांती पर दही चूड़ा तिलकुट खाने को शुब माना जाता है, हाला कि इसके कई वैज्ञानिक महत्व भी हैं। दही में जहां अच्छे बैक्टिरिया के साथ विटमिन, पोटेशियम, काल्चियम, मैगनेशियम और प्रोटीन का भंडार है, महीं चूड़ा में कार्बोहाइडरेट, आईरन और तिल में मोनो साचुरेटेड फैटी एसेड होता है, जो हमारे शरीर से कॉलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है, और शरीर को उर्जा प्राप्त होती है। थंड के इस मौसम में चूड़ा, दही और तिलकुट खाने के हैं वज्ञानिक महत्वों। चूड़ा में पाया जाता है कार्बोहाइडरेट और आईरन। गर्बोती महिला और बच्चों को चूड़ा खाने से बढ़ता है हिमोगलोबीर। दही में होता है कैल्शियम, प्रूटीन, लैक्टो, जाइरन, फासफोरस और विटमीन तिलकुट में पाया जाता है। दिन में सही मातरा में खाये जाने वाले दही से नहीं होता ठंड में कोई नुकसान। ठंड में तिलकुट खाने से शरीर को मिलती है कर्माहाट। जो कैंसर की कोशिकाओं को बढ़ने से रूखता है। इसके वज़ाद से लंग्स कैंसर, पेट की कैंसर, यूकेमिया, प्रोस्टेट कैंसर और बेस्ट कैंसर जैसे बीमारियों की आश्चंका कम हो जाती है। इसके अलावा भी तिल कई और बीमारियों की होने से बचाता है। कि चूड़ा तिलकूट दई यह सारे चीज बहुत अच्छा है और ठंड के मौसम ही हम लोग पहले से देख रहे हैं मिलता है तो यह इसलिए ठंड के मौसम में कि इसमें एक आयरेन है मौसम में कोई भी वैक्टिरिया वायरस से जालती हम लोग यह हो जाते हैं बीमारी से ग्रासित हो जाते है तो ठंड के मौसम में तिलकूट खाना एक बहुत अच्छा है इसमें तील है जो कि उसमें कैल्शिया वीटामिन्स मिंडल सारे चीज है इसलिए तिलकूट भी खाना जालती है जो आयरन और कैल्शियम है शरीर के यह से देखते वह और कोरोना के टायम को देखते वह खाना चाहिए चुड़ा तिलकूट दही सारे चीज अच्छे से खाना चाहिए गुल भी शरीर के लिकाई रोगों के लिए रामबान की तरह माना चाता है गुल शरीर में खून की कमी को दूर करने में साहयक होता है साथ ही बलड प्रेशर वो कंट्रूल करता है गुल में परचूर मातरा में विटमीन, गुलको, जायर्ट, मैगनिशियम, कैल्शियम, पुलिशियम जस्ता पाया चाता है इसलिए इस मकर शक्रांती चूला तही गुल तिलकुट खाए और बीमारी उसे बचे राचिस न्यूस लेवन भारत कले सहियू की राजा के साथ सत्यवर्थ किरण की रिपोर्ट